हाय फ्रेंड्स, तो आज हम बनाएंगे पनीर और शिमला मिर्च की ऐसी झटपट से बन जाने वाली सब्ज़ी। आपको बहुत जल्दी है, टाइम नहीं है आपके पास, तो ये सब्ज़ी आप ज़रूर ट्राई करिए। हमारे चैनल पर नए आए हैं तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिए हैं तीन मीडियम साइज़ के प्याज और दो शिमला मिर्च और चार से पाँच लिए हैं मैंने मीडियम साइज़ के टमाटर। तो कढ़ाई में मैंने तेल रख दिया है, तो जब तक हमारा तेल गर्म होता है हम अपने प्याज को चॉप कर लेंगे। आप इसको हाथ से भी काट कर डाल सकते हैं, लेकिन मैंने चॉपर में इसको चॉप कर लिया था। अगर आप प्याज़ों को हाथ से काट रहे हैं तो प्याज को छोटा-छोटा और बारीक काटिए, लेकिन हमने प्याज को मिक्सी में नहीं चलाना, वो मसाला थोड़ा ज़्यादा बारीक हो जाता है, तो हमें वो पेस्ट वाला प्याज इसमें नहीं चाहिए। प्याज का कलर थोड़ा सा पिंक होने तक हम इसको पकाएंगे। तब तक हम अपनी शिमला मिर्च को काट लेते हैं। शिमला मिर्च को मैंने थोड़ा सा लंबे पीसेस में काटा है। प्याज और शिमला मिर्च को हम गोल्डन ब्राउन होने तक पकाएंगे। मैंने शिमला मिर्च के ऐसे लंबे पीसेस काटे हैं, आप चाहे चौरस काट सकते हैं या आप रेक्टेंगल पीसेस भी काट सकते हैं, जैसे आपको अच्छे लगे। प्याज और शिमला मिर्च को हम गोल्डन ब्राउन होने तक पकाएंगे। और ये बहुत ही झटपट से बन जाने वाली रेसिपी है। अगर आपके घर कोई गेस्ट आ रहे हैं तो कुछ भी ना पड़ा हो तो फटाफट से आप पनीर लाएं और फटाफट शिमला मिर्च डालकर ये रेसिपी बनाएं और बहुत ही लाजवाब बनती है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट में आकर ज़रूर बताना कि कैसी बनी आपकी ये रेसिपी। बच्चे भी ग्रीन वेजिटेबल खाने से आनाकानी करते हैं, तो इसलिए बच्चों को पनीर के साथ शिमला मिर्च ज़रूर खिलाएं और उनको पता भी नहीं चलता। ये सब्ज़ी बच्चों को भी बहुत पसंद आती है, तो आप अपने बच्चों के लिए भी बना सकते हैं, टिफ़िन के लिए भी ये जा सकती है रेसिपी। हमारे प्याज़ों का कलर थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन हो चुका है, तो अब हम इसमें डाल देंगे हाफ़ टेबल स्पून नमक का और वन फोर्थ टेबल स्पून मैंने डाली है रेड चिली पाउडर और वन फोर्थ टेबल स्पून ही मैंने इसमें ब्लैक पेपर डाली है। ये नॉर्मल मसाले हैं, कुछ भी मैंने अलग से नहीं डाला। और हाफ़ टेबल स्पून हम इसमें टर्मरिक पाउडर डालकर इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। एक से दो मिनट के लिए हम अपने मसालों को चलाएंगे ताकि वो अच्छे से पक जाएं। से बनने वाली रेसिपी में हम सिर्फ बेसिक मसाले डालेंगे। अगर इसमें और मसाले डालेंगे तो हम कंफ्यूज हो जाएंगे। अगर जल्दी जल्दी बना रहे हैं, कुछ छूट गया तो कुछ रह तो नहीं जाएगा सब्जी में, सब्जी हमारी ख़राब तो नहीं हो जाएगी। इसलिए इसमें हमने सिर्फ बेसिक मसाले डाले ताकि आप, अगर आपको बहुत जल्दी है, आपने ऑफिस जाना है, कैसे भी कर कर आप ये सब्ज़ी जल्दी से बना सकते हैं। और वह हमारे मसाले अच्छे से पक गए हैं। अब हम इसमें डाल देंगे चॉप किए हुए टमाटर हमारे। मैंने इसको भी चॉपर में चला लिया था। टमाटर को हम तीन से चार मिनट के लिए अच्छे से भुनेंगे, जब तक ये ऑयल नहीं छोड़ देता हमारा मसाला, तब तक हम इसको चलाते जाएंगे। चार से पाँच मिनट तक हमारा मसाला रेडी हो जाएगा। तो अब हम इसमें डाल देंगे चार से पाँच मिनट के बाद दो चम्मच इसमें डालेंगे मलाई के। मलाई भी घर पे सबके पास अवेलेबल होती है। अगर आप मलाई ना डालना चाहते तो इसमें आप क्रीम भी डाल सकते हैं।
लेकिन मलाई से भी बहुत अच्छी टेस्ट आता है इसका और इसका टेक्सचर बहुत स्मूथ हो जाता है, बहुत ही अच्छा बनता है। इसी दो मिनट के बाद मलाई भी अच्छे से पक जाएगी और ये ऑयल छोड़ देगी। अब हम इसमें डाल देंगे आधा छोटी चम्मच गरम मसाले का, तो भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हमारा मसाला अच्छे से रेडी हो चुका है, आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा टेक्सचर आया है इसका। अब हम इसमें डाल देंगे ये हमारे पनीर के टुकड़े। इसको भी मैंने थोड़ा सा लंबी शेप में ही काटा है। आप जैसे जिसे शिमला मिर्च को काटा था वैसे ही मैंने पनीर को भी इसमें काट कर डाल दूँगी। आपको अगर स्क्वेयर शेप अच्छी लगती है तो आप वैसे भी पनीर को काट कर डाल सकते हैं। तो अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि पनीर हमारा अच्छे से मसाले के साथ कोट हो जाए और एक से दो मिनट के लिए हम इसको छोड़ देंगे। इसको परांठे के साथ, रोटी के साथ, नान के साथ, किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। अब आप बिलीव नहीं करेंगे, ये बहुत ही अच्छी सब्ज़ी बनती है। प्लीज़ इसको एक बार ज़रूर ट्राई करना। अब हम इसको ढक्कन लगाकर 10 से 15 मिनट के लिए रखेंगे ताकि पनीर हमारा अच्छे से सॉफ्ट हो जाए और मसाले का टेस्ट पनीर में आ जाए। गैस की फ्लेम को हम मीडियम से लो कर देंगे, बिल्कुल भी लो नहीं करेंगे ताकि पनीर पानी ना छोड़े। तो हम ढक्कन उठाकर देखेंगे, वाह क्या लाजवाब बनी है हमारी सब्ज़ी। अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। इसको डालने के बाद हम इसको बहुत हल्के हाथ से हिलाएंगे ताकि पनीर के पीसेस हमारे टूट ना जाए। अगर ये पीसेस टूट गए तो फिर ये सब्ज़ी अच्छी नहीं लगेगी। तो थोड़ा सा अपना हाथ को हल्के से चलाना, साइड से चलाते जाना। तो अब हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार है, हम इसको डिश आउट करेंगे। तो ये देखिए बहुत ही अच्छी बनी थी, बहुत ही लाजवाब बनती है ये सब्ज़ी, आप ज़रूर ट्राई करना। आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करना, एक लाइक तो बनता है वीडियो को। तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर कर जाना, अपने फ्रेंड और फैमिली मेम्बर के साथ ये रेसिपी ज़रूर शेयर करना। तो खाइए, बनाइए, खुश रहिए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और बेहतरीन रेसिपी के साथ। Bye bye.